Hi, good morning students, welcome to Merasyllabus। तो आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्स एंड सेवन्थ दो करने वाले हैं इस लेक्चर में। तो सिक्स्थ क्वेश्चन क्या कहता है, look at the several example of rational numbers in the form of p by q where q is not equal to zero, where p and q are integers with no common factors other than one and having terminating decimal, uh, representation expansion. Can you guess what property A must satisfy? तो ये क्या कहता है, ये कह रहा है कि जो प्राइम नंबर पी बाई जो रेशनल नंबर होते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, वो उनमें अगर कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो अदर देन वन, कि उनमें एक ही कॉमन आए उसके अलावा कोई कॉमन ना आए, तो कई उनका जो आंसर होता है वो टर्मिनेटिंग फॉर्म में होता है। तो एक चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, टर्मिनेटिंग कब आएगा। मान लो जो प्राइम नंबर है आपके पास, मान लो जो क्यू है ये पी बाई क्यू की फॉर्म में होता है ना, तो ये मैं बता रहा हूँ, अगर ये जैसे मान लो टू है, टू हो या फोर हो या एट हो या टेन हो, राइट, तो जो आपका एक्सपांशन फॉर्म आएगी वो हमेशा क्या आएगी, टर्मिनेटिंग फॉर्म में आएगी। फॉर एग्जांपल अगर मैं एग्जांपल लूँ, ठीक है, तो अगर मैं एग्जांपल पी बाई क्यू की फॉर्म में लूँ, वन बाई टू ले लूँ, ठीक है, तो क्यू हमारा क्या हो गया यहाँ पे टू हो गया। अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो सबसे पहले तो जाएगा नहीं, तो ज़ीरो हो जाएगा, फिर पॉइंट यहाँ पे ज़ीरो उतारेंगे तो क्या आ जाएगा, टू फाइव जा टेन, तो ये आ गया, ये टर्मिनेट हो गया। क्योंकि टर्मिनेट मैं कैसे कह रहा हूँ, जैसे मान लो ये वन है, ये टू है, तो भाग जा डिवाइड होगा नहीं, तो ज़ीरो, उसके बाद ये क्या आ जाएगा, ये हो गया टू फाइव जा टेन और ये बच गया ज़ीरो। तो जब ज़ीरो यहाँ पे आगे डिवाइड होना नहीं है तो ये क्या हो गया, टर्मिनेटिंग फॉर्म हो गई। ऐसे ही अगर आप और लो तो जैसे मान लो फोर बाई फाइव लो, राइट, तो भी ये क्या हो जाएगा, पहले तो डिवाइड जाएगा नहीं, फिर ये एट पे ख़त्म हो जाएगा। तो अगर ऐसे आप लेते हो तो हमेशा क्या आ रहा है, जो एक्सपांशन है वो क्या आ रहा है आपका, टर्मिनेटिंग आ रहा है। तो यहाँ पे तो पावर क्या थी, टू की वन थी जो डिनोमिनेटर में है, यहाँ पे फाइव की पावर वन थी, राइट। अगर मैं इसको एट भी कर लूँ किसी भी जगह पे, अगर मैं यहाँ पे एक एग्जांपल और ले लूँ, सेवन अपॉन एट ले लूँ, तो ये अगर एक बार इसको डिवाइड करके देखते हैं बच्चों हम, तो डिवाइड नहीं होगा, एट पे जाएगा सिक्सटी फोर, ये बचा सिक्स, ये क्या हो गया, एट फाइव जा फोर्टी, एट सिक्स जा, यहाँ पे जाएगा वो सेवन पे, ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये आ गया सिक्स और ये ज़ीरो, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ये फोर, और ये अब यहाँ पे चला जाएगा फाइव पे फोर्टी, तो फोर्टी फोर्टी ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे भी ये क्या हो रहा है, एट सेवन फाइव पे टर्मिनेट हो रहा है, आगे डिवाइड हो नहीं रहा, तो ये किसकी पावर हो गई, यहाँ पे टू की पावर मैं थ्री लिख सकता हूँ। तो आप लोगों ने क्या देखा, जबकि डिनोमिनेटर में टू हो या फाइव हो या टू की जो पावर में चीज़ें आती है वो हो या फाइव की जो पावर में चीज़ें आती है वो हो, तो हमेशा जो रिजल्ट आपका क्या आएगा, वो क्या आएगा, वो टर्मिनेटिंग आएगा, जो एक्सपांसन है वो आएगा। तो वो एक ही कंडीशन क्या हो गई, या तो टू हो या टू की कोई पावर हो, जैसे टू की पावर वन हो गया टू, टू की पावर टू क्या हो गई फोर हो गया, ऐसे ही फाइव की पावर वन क्या हो गई फाइव हो गई। तो ऐसे टू और फाइव की कोई पावर में चीज़ें आएंगी तो हमेशा जो रिजल्ट आएगा रेशनल नंबर एक्सपांसन का वो क्या आएगा, हमेशा टर्मिनेट टर्मिनेटिंग आंसर आएगा। वो यही वो पूछ रहा था कि एक ही कंडीशन क्या होनी चाहिए, तो वो कंडीशन क्या आ गई, या तो टू हो अपॉन में, या फोर हो, या एट हो, या फाइव हो, या आप ऐसे बोल सकते हैं कि टू की कोई जो पावर है वो हो या फाइव की जो पावर है वो हो। तो ऐसे अगर चीज़ें होंगी तो आपका जो रेशनल नंबर का सोल्व करोगे तो क्या आएगा, टर्मिनेटिंग आएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं अपना, तो हमारा सेवन्थ क्वेश्चन क्या है बच्चों, वो है write three numbers whose decimal expansions are non terminating non recurring. तो इसका सॉल्यूशन क्या है, अब मैंने जो इंट्रोडक्शन Video था उसमें पढ़ा था कि जितने इरेशनल नंबर होते हैं अगर हम उनका रूट लेते हैं या डेसिमल एक्सपांसन करते हैं तो वो क्या आते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग आते हैं। तो क्या हो जाएंगे, ऑल इरेशनल नंबर। ठीक है, अगर फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ, फॉर एग्जांपल लें तो मान लो जो रूट थ्री है, ठीक है, अगर रूट फोर होगा तो उसकी वैल्यू टू आ जाएगी, लेकिन मैं अगर रूट थ्री लेता हूँ तो इसकी वैल्यू होती है बच्चों one point seven three two something होती है, राइट। तो ये कभी भी टर्मिनेट नहीं होगा, जैसे जैसे चलते जाएगा आगे चलता जाएगा। ठीक है, ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग है। ऐसे ही अगर मैं अगला एग्जाम्पल लूँ तो वो हो जाएगा, मान लो रूट हंड्रेड का टेन होता है वन ज़ीरो वन, ठीक है, इसकी वैल्यू टेन पॉइंट ज़ीरो फोर के अराउंड होती है। ये भी क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग होता है। अगर मैं ऐसे ही नाइन्टी नाइन लेता हूँ तो उसकी वैल्यू हो जाएगी नाइन पॉइंट नाइन फोर के अराउंड हो जाती है। तो ये जितने भी वैल्यूज़ हैं इनकी कोई भी जो एक्सपांसन होता है डेसिमल एक्सपांसन वो टर्मिनेटिंग नहीं होता है। तो ये एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे आपके, non terminating and non recurring. ठीक है, तो ये हमारे यहाँ पे सेवन कंप्लीट हो चुके हैं क्वेश्चंस। जो अगला Video होगा उसमें मैं ट्राई करूंगा कि आपकी जो ये 1.3 एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो जाए। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।